ये एक हमारा आइटम्स के आइटम वाइज लेट्स से मैंने एक ग्राफ बनाया है, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ कि मैं एक स्लाइसर बनाता हूँ, आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, ये स्लाइसर का हमारा आपको विजुअल दिख रहा होगा, क्लिक कीजिए इस पर, ठीक है। तो क्लिक करने के बाद ये आपका स्लाइसर आ गया यहाँ पे, ठीक है, ब्लैंक है। अब आप देखिए स्लाइसर के जो बिल्ड विजुअल है उसमें एक ही फील्ड होता है। याद है मैंने आपको लेक्चर नंबर वन में कहा था कि आपको हर विजुअल के जो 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 ये पैरामीटर होता है, बिल्ड विजुअल वाला जो टैब होता है, इसमें सब अलग-अलग ही दिखेंगे, दो तीन इक्का दुक्की सेम हो सकते हैं। जैसे ये सारी फैमिलीज हमने कवर की थी तो ये सेम होती है, तो आपने देखा था कि उनका बिल्ड विजुअल जो है फील्ड एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस और लेजेंड्स वगैरह उसमें जो भी हैं वो सब सेम होते हैं। लेकिन अब स्लाइसर बहुत डिफरेंट है, तो स्लाइसर में आपको एक ही फील्ड मिलेगा, इसमें ना तो एक्स एक्सिस है ना वाई एक्सिस है, बिकॉज ये एनालिसिस के लिए यूज़ नहीं होता, ठीक है। तो इसमें हम जो भी फील्ड डालेंगे वो यहाँ पे बनेगी। तो लेट्स से मैं कहता हूँ फॉर एग्जांपल कि मुझे जोन वाइज देखना है कुछ, तो मैं यहाँ पे जोन डाल देता हूँ, ड्रैग एंड ड्रॉप कर देता हूँ, आपको दिखेगा कि ये देखिए स्लाइसर बन गया। बहुत सिंपल है ये, है ना, बिल्कुल पिवट जैसा। ये देखिए ये स्लाइसर बन गया, ठीक है। तो ये स्लाइसर हमारा बन गया और इसको थोड़ा सा हम इसकी विड्थ सेट कर लेते हैं। अब इसका फ़ायदा क्या है ये देखिए मैं आपको बताता हूँ। अगर मैं ईस्ट सेलेक्ट करूँगा तो आप देखिए नीचे जो आपका विजुअल है वो ईस्ट के अकॉर्डिंग चेंज हो जाएगा। अगर मैं नॉर्थ करता हूँ तो नॉर्थ के अकॉर्डिंग, अगर मैं साउथ करता हूँ तो साउथ के अकॉर्डिंग हो जाएगा, ठीक है। अब आपको एक चीज़ समझनी है यहाँ पे, ये जो आप कर रहे हैं अभी ये आपके लिए नया नहीं होगा क्योंकि आपने पिवट्स में भी ये किया हुआ है, राइट। अब देखिए अगर मैं फॉर एग्जाम्पल आपको एक बहुत बढ़िया एग्जाम्पल अभी समझाता हूँ। मैं क्या करता हूँ, मैं इस विजुअल की फटाफट कॉपी कर लेता हूँ। मैं उसमें क्या करता हूँ, उसमें मैं आइटम की जगह लेट्स से कैटेगरी रख देता हूँ, ठीक है, और आइटम यहाँ से हटा देता हूँ, ठीक है, वैसे ही आपको समझाने के लिए, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे कैटेगरी है, यहाँ पे क्या है, आइटम्स की सेल है, करेक्ट। फॉर्मेटिंग वगैरह तो आप सीख ही चुके हैं, तो इसकी फॉर्मेटिंग तो हम नहीं करेंगे, मैं इसकी फॉर्मेटिंग भी आपको बताऊंगा अभी। तो देखिए अब क्या होता है कि जब आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपके सारे के सारे विजुअल चेंज होते हैं और यही डैशबोर्ड में यूज होता है। इसको कहते हैं गाइस क्रॉस फिल्टरिंग। क्या कहते हैं? क्रॉस फिल्टरिंग, ठीक है। क्रॉस फिल्टरिंग बाय डिफॉल्ट आपको बीआई में मिल जाएगी अगर वो एक ही डेटा से यूज हो रही है, क्योंकि स्लाइसर भी हमने अभी जिससे यूज किया है वो भी उसी डेटा का फील्ड है, मेन डेटा का, और बाकी भी ग्राफ्स आपके उसी फील्ड के हैं, ठीक है ना। अब आप एक चीज़ और समझिए, अब देखिए ये जो क्रॉस फिल्टरिंग होती है ना, इसका कंसेप्ट क्या है ये तो आप समझ गए कि किसी भी आपको आपने चीज़ को क्लिक किया तो अगर उसी डेटा से बाकी विजुअल्स बने तो ऑटोमेटिकली चेंज हो जाएगा। अब इसमें हमने करना क्या है कि मैं सपोज मैं ये कहता हूँ कि भाई मुझे ना इसमें सारे ग्राफ्स, ये ये जैसे ये विजुअल है, ये विजुअल है, मुझे इन सबको इससे चेंज नहीं करवाना है, ठीक है। मैं ये चाहता हूँ कि क्रॉस फिल्टरिंग हट जाए। तो क्रॉस फिल्टरिंग हटाने के लिए आपको एक्चुअल में क्या करना पड़ेगा, ये आपको जो है चीज़ जो है वो समझनी पड़ेगी, ठीक है ना। तो सबसे पहले इसके लिए हम लोग क्या करेंगे कि आप आपने जैसे फील्ड सेलेक्ट किया है, ठीक है, ये ये आपने ये स्लाइसर सेलेक्ट किया, ठीक है। उसके बाद आप क्या करेंगे, यहाँ पे फॉर्मेट में ये एडिट इंटरेक्शन आपको दिख रहा होगा, आप इस पर क्लिक कीजिए, ठीक है। जब आप एडिट इंटरेक्शन पे क्लिक करेंगे तो देखिए एडिट इंटरेक्शन सिलेक्ट हो गया, अभी आपको दिख रहा होगा, है ना, उस वो पता लग रहा है क्लिक हो रखा है, यही पहचान है कि एडिट इंटरेक्शन क्लिक हो गया है। और एक और चीज़ नोट कीजिए अपनी शार्प आई से कि आपका एक यहाँ पे टैब एक्टिवेट हो गया है जिसमें एक है फिल्टर, एक में है नन, और ये ना आपको सब में दिखेगा। यहाँ पे दो ही विजुअल है तो दोनों में दिख रहा है, ठीक है। अगर चार होते तो चारों में दिखता। ये क्यों है? क्योंकि हम कह रहे हैं एडिट करना चाहता हूँ। अब इसमें अगर मैं यहाँ पे नन क्लिक कर दूं फॉर एग्जांपल, इस पे भी कर दूं क्लिक, ठीक है, ये मैंने नन कर दिया और इस पे भी कर दूं, तो क्या होगा कि इस स्लाइसर से अब ये फिल्टर नहीं होगा, क्रॉस फिल्टर नहीं होगा। ये बड़ी कमाल की चीज़ है। तो मैं अभी इसको नन नहीं करूंगा, ठीक है, इसको मैं फिल्टर पे ही रखूंगा, सिर्फ इसको मैंने नन किया है। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये तो चेंज होगा विजुअल, लेकिन ये नहीं होगा। अब आइए समझते हैं इसको रियलिटी में करके देखते हैं, ठीक है। अब देखिए एक और चीज़, प्लीज ध्यान से कान खोल के सुनिए। अब क्योंकि मैंने अपना काम कर दिया तो मैं अब चाहूंगा ना कि ये बार बार ना दिखे, क्योंकि यूजर जब डैशबोर्ड पे होगा कहीं बाई चांस वो यहाँ पे इधर उधर कहीं क्लिक कर दे, या तो वो पूछेगा आपसे ये क्यों दिख रहे हैं मुझे आइकन्स, है ना। जनरली ये सिर्फ एडिट के टाइम में दिखते हैं। तो जब मेरा काम हो गया तो मैं दोबारा से यहाँ रीक्लिक करूंगा और इनको ऑफ कर दूंगा, बल्ले बल्ले, बहुत सिंपल। अब देखिए जब मैं साउथ सेलेक्ट करूंगा, ध्यान से देखिए, आप देख रहे हो एक ये वाला विजुअल चेंज नहीं होगा, ये है कमाल आपका क्रॉस फिल्टरिंग का। तो इसका मतलब ये हुआ कि बीआई कहता है कि देखो क्रॉस फिल्टरिंग तो बाय डिफॉल्ट मैं सब में दे दूंगा, अगर स्लाइसर भी उसी डेटा से बन रहा है और जो आपने विजुअल बनाया है वो भी उसी डेटा डेटा से बन रहे हैं, ठीक है। लेकिन आपके ऊपर ये भी डिपेंड करता है, आपको चॉइस भी है कि अगर आप किसी पर्टिकुलर एक विजुअल, दो विजुअल, तीन विजुअल या जितने भी आपको अगर उनको फिल्टर नहीं रखना है, क्रॉस फिल्टरिंग से हटाना है तो आप कर सकते हैं, ठीक है। अब एक और चीज़ आपके माइंड में कंफ्यूजन हो सकती है जब आप करो, क्योंकि जब आप सुनते हो ना ट्रेनर से तो आपको लगता है अरे बहुत सिंपल है, मैं तो अभी कर लूंगा। इसमें एक चीज़ आपने ध्यान रखनी है कि देखिए जिस जिस चीज़ से आपको क्रॉस फिल्टरिंग बाकी चीज़ों पे हटानी है, लगानी है, आप सबसे पहले उस विजुअल पे क्लिक करेंगे और फिर आप फॉर्मेट में जाके एडिट करेंगे। आपको बात समझ आई? जैसे अब अब मैं एक बार दोबारा से एडिट में जाता हूँ, देखिए मैंने अभी भी स्लाइसर क्लिक किया हुआ है, जिसको सिलेक्ट करके आप एडिट इंटरेक्शन में जाएंगे ना, उससे बाकी चीज़ों का रिलेशनशिप क्रिएट होगा क्रॉस फिल्टरिंग में कि करना है या नहीं करना है, ठीक है। तसल्ली से करेंगे, डोंट वरी। ये देखो अब मैं इसको फिर से क्या, इसको क्या करता हूँ, इसको यहाँ से इसको इसको यहाँ से फिल्टर कर देता हूँ, ठीक है। अब आपको पता है ये तो पहले भी फिल्टर ही था, ये तो नन हमने किया नहीं था। अब दोबारा उसी चीज में आ गया ना, देखिए जो भी मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ दोनों विजुअल चेंज हो रहे हैं। अब हम ये मान के चलते हैं फॉर एग्जाम्पल कि एक आपने ये फिल्टर बनाया, स्लाइसर बनाया, ठीक है। तो मैं एक और स्लाइसर बनाता हूँ, ठीक है। आप इसकी कॉपी भी क्रिएट कर सकते हैं। मैं अब क्या करता हूँ कि सॉरी ये कहाँ क्लिक हो गया, हाँ, मेन डेटा में चलता हूँ। अब देखिए मैं एक और स्लाइसर बनाना बनाना चाहता हूँ, ठीक है। मैं ये जो स्लाइसर बनाना चाहता हूँ, फॉर एग्जांपल मैं डेट का स्लाइसर बनाना चाहता हूँ। हमारे डेटा में डेट भी है, है ना, तो मैं डेट को यहाँ पे डालता हूँ, ठीक है। ये देखिए मैंने डेट डाल दी, ठीक है। और जब आप डेट यहाँ पे डालेंगे तो ये आपके पास डिफरेंट डिफरेंट फॉर्मेट्स आएंगे। मैं इसमें से यहाँ पे क्लिक करूँगा और फॉर्मेट चेंज करूँगा। इस पर भी अभी हम बात करेंगे, डोंट वरी, ठीक है। तो अभी फिलहाल के लिए मुझे क्या करना है कि मुझे इस स्लाइसर को थोड़ा सा, सबसे पहले तो मैं स्पेस कम करता हूँ और ये डेट्स के लिए हमारा स्लाइसर है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे एक लिखा हुआ रहा है, this setting has moved to change the slicer style, select format, slicer setting, option and style. Actual में पहले जो हमारा बीआई था उसमें यहीं पे ऑप्शन मिल जाता था, बट इन्होंने अब चेंज कर दिया है, तो कोई बात नहीं, मैसेज तो आ रहा है। अब हम इसके स्लाइसर स्टाइल में जाएंगे, फॉर्मेट सेक्शन में। आपको तो पता ही है फॉर्मेट सेक्शन क्या होता है। इसको सिलेक्ट करते हैं और यहाँ पे ये हमारा फॉर्मेट सेक्शन है, राइट, फॉर्मेट सेक्शन है और स्लाइसर सेटिंग है। आप चाहें तो दोबारा यहाँ पे हावर करके देख सकते हैं। वो कह रहा है स्लाइसर सेटिंग में ऑप्शन स्टाइल में, तो ये है स्लाइसर सेटिंग, ये है ऑप्शन और इसके अंदर ये स्टाइल, बहुत ही खूबसूरत, ठीक है। इस पर डिटेल में भी बात करते हैं, डोंट वरी। तो सबसे पहले मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि मैं ना इसको ड्रॉप डाउन बनाना चाहता हूँ, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल मैं इसको ड्रॉप डाउन या वर्टिकल लिस्ट बनाना चाहता हूँ। तो वर्टिकल लिस्ट देखिए मेरी डेट्स की बन के आ गई, आपको समझ आ रही बात है ना, मेरे पास वर्टिकल लिस्ट एक बन के आ गई, ठीक है। अब देखिए हम हैं वेस्ट में बैठे, है ना। अब मैं कहता हूँ वेस्ट में एक जनवरी पे क्लिक कीजिए। अगर आप एक जनवरी पे क्लिक करेंगे तो ये इसका भी कॉम्बिनेशन यहाँ पे विजुअल्स को चेंज करेगा। ये बहुत ही बढ़िया हमारे पास जो क्रॉस फिल्टरिंग है, यानी कि जितने भी यहाँ पे आप अलग-अलग slicers बनाएंगे उन सभी slicers को जब आप क्लिक करते हैं ना तो सबका कॉम्बिनेशन देखा जाता है। जैसे अब ये देखिएगा तीन जनवरी में नॉर्थ का परफॉर्मेंस क्या है, तो ग्राफ आपके ऑटोमेटिकली इन दोनों स्लाइसर से चेंज होंगे। ये क्रॉस फिल्टरिंग है, ठीक है। अब मैं आपको ये बताने वाला था, मान के मान मान के चलिए आप ये कहते हो कि देखो इन दोनों slicers में हमें एक क्या काम करना है कि मैं सिर्फ समझाने के लिए आपको बता रहा हूँ, क्या पता आपको कहाँ ये चीज़ यूज़ करनी पड़ जाए। इन दोनों स्लाइसर से हम ये चाहते हैं कि ये वाला ग्राफ जो है वो चेंज हो, ठीक है, लेकिन जब मैं इस ग्राफ, जब मैं इस स्लाइसर पे कहीं भी क्लिक करूं ये वाला चेंज ना हो। इससे तो चेंज हो, इससे ये दोनों चेंज हो, लेकिन इन दोनों के कॉम्बिनेशन से सिर्फ ये चेंज हो। समझ रहे हो आप? तो अब आप क्या करोगे, अब आप यहाँ पे जाके, यहाँ पे जाके फॉर्मेट में एडिट इंटरेक्शन पे नहीं जाओगे, यहाँ पे नहीं जाओगे आप। क्यों? क्योंकि मुझे इससे दोनों को फिल्टर रखना है। तो जब रखना है तो इसका मतलब मुझे कुछ करने की जरूरत नहीं है, वो तो बाय डिफॉल्ट ही रहेगा, क्रॉस फिल्टरिंग तो बाय डिफॉल्ट रहती है, राइट। तो मुझे ये करना होगा कि उस पर्टिकुलर जिससे मुझे हटाना है कुछ विजुअल्स को, ठीक है, उसको सबसे पहले सिलेक्ट करना है। अब उसके एडिट इंटरेक्शन में जाना है। ये पॉइंट कोई नहीं बताता है और फिर आप धक्के खाते हो और फिर बाद में आपका जब बहुत टाइम वेस्ट हो जाता है तब आपको पता लगता है, ठीक है। तो मैं अब इसके एडिट इंटरेक्शन में जा रहा हूँ। आप जैसे इसके एडिट इंटरेक्शन में गए, सारे ये देखिए चेंज हो गए, मतलब इनका ये नन और विजुअल वाला टैब एक्टिवेट हो गया। आप इससे इसको भी हटा सकते हो कि भाई जब मैं इसको सिलेक्ट करूं तो इसमें कोई चेंज ना हो, ऐसा भी हो सकता है। बट फिलहाल हम ये कर रहे हैं कि मैं इसको नन कर रहा हूँ। ये देखिए जब आपने नन कर दिया, हो गया। अब दोबारा यहाँ क्लिक करते हैं ताकि पूरा पेज नॉर्मल हो जाए, ठीक है। अब वो आइकन्स यहाँ नहीं दिखेंगे। अब देखिए क्या होगा, जब मैं साउथ सेलेक्ट करूंगा दोनों विजुअल चेंज होंगे, होंगे जब मैं वेस्ट करूंगा दोनों चेंज होंगे, बराबर है, क्लियर है, राइट। अब जब मैं 1 जनवरी सेलेक्ट करूंगा तो सिर्फ ये वाला चेंज होगा, ये नहीं होगा, बिकॉज इससे आपने इसकी क्रॉस फिल्टरिंग डीएक्टिवेट कर दी है। ये देखिए, ठीक है, ये है हमारा क्रॉस फिल्टरिंग। स्लाइसर भी बताया, क्रॉस फिल्टरिंग भी बताया, ठीक है। सो हम दोबारा से फॉर्मेट में जाते हैं। फिलहाल के लिए मैं दोनों को एडिट करता हूँ और मैं हटा देता हूँ, मतलब मैं चाहता हूँ कि दोनों फिल्टर रहें, ठीक है। तो मैं एक ओरिजिनल सिचुएशन में आ गया। अब आप देखें, आप दोनों पे जब 4 जनवरी सिलेक्ट करेंगे, अब दोनों विजुअल चेंज हो रहे हैं, तो क्रॉस फिल्टरिंग यहाँ पे कंसेप्ट हमारा आई होप आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं, अब ये वाला स्लाइसर लेते हैं और अब आप देखते हैं कि स्लाइसर के फॉर्मेटिंग में क्या-क्या है, ठीक है। सबसे पहले हम यहाँ चलते हैं, ये आपको पता ही हमने बाकी विजुअल्स में भी किया था। इसमें हम थोड़ा टाइम लगाएंगे बिकॉज इसका विजुअल फॉर्मेटिंग जो है सेक्शन वो काफ़ी डिफरेंट है पुराने ग्राफ से जो हमने कवर किए थे, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले है स्लाइसर सेटिंग। सेटिंग आपको स्लाइसर सेटिंग कैसी चाहिए। अभी देखिए वर्टिकल है, बिल्कुल सही है। आप कहते हो कि मुझे टाइल्स चाहिए, तो टाइल्स में क्या करेगा, ये टाइल्स बना के इस तरह से आपको दे देगा। और आप फिर इसकी जैसे विड्थ वगैरह जैसे जैसे हाइट अपने हिसाब से सेट करेंगे, ये देखिए ये आपका हॉरिजॉन्टल लाइन में आ गया है ना, तो ये मतलब टाइल्स है, टाइल्स की तरह ये लग जाता है, ठीक है। आपकी मर्जी, आपको रखना है तो आप ऐसे भी रख सकते हैं। ड्रॉप डाउन भी है, देखिए ड्रॉप डाउन, ये ड्रॉप डाउन हो गया। अब आप क्लिक कीजिए तो ड्रॉप डाउन हो जाएगा। ड्रॉप डाउन क्या करता है, ड्रॉप डाउन स्पेस काफ़ी बचाता है, क्योंकि अगर वर्टिकल होगा तो आपको, अगर आपके मा-, मान के चलें आपके पास 50 आइटम्स हैं तो वो वर्टिकल आप चाहेंगे कि वो सारे शो हों, राइट, तो आपको उसकी जो हाइट है वो बढ़ा के रखनी पड़ेगी वर्टिकल में, ठीक है। वेल आप नहीं भी बढ़ाएंगे तो कोई बात नहीं, स्क्रॉल, अ, जो है वो स्क्रॉल बटन तो आ ही जाता है, लेकिन मतलब वो एक साथ दिखेंगे नहीं, है ना। तो ये ड्रॉप डाउन भी ऑप्शन है कि अगर मुझे एट ए टाइम एक ही चीज़ सेलेक्ट करनी है और मेरे पास बहुत सारे आइटम्स हैं तो स्पेस भी बचता है, ठीक है। तो ये आपको अपने हिसाब से देखना है। मैं इसको दोबारा से, अ, फॉर्मेट सेक्शन में चलता हूँ और इसको मैं स्लाइसर सेटिंग में चलता हूँ और हम इसको दोबारा से वर्टिकल कर लेते हैं। लेट्स से मैं इसको वर्टिकल रखना चाहता हूँ, ठीक है, इस तरह से, ठीक है। या फिर, अ, मुझे एक्चुअल में टाइल भी पसंद है तो मैं इसको टाइल रख लेता हूँ, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तो आई होप ये आपको सबको क्लियर हो गया होगा, ठीक है। अब आपको मैं एक चीज़ और सिखाना चाहूँगा इसमें। देखिए हम इस वाले स्लाइसर में चलते हैं, ये डेट का स्लाइसर है, तो आप कहेंगे अरे इसमें भी सेम ऑप्शन होगी तो मैं क्यों बताने जा रहा हूँ दोबारा, राइट। ध्यान से देखिए इसमें क्या है, इसमें आपको between, before, after, drop down, relative date, relative time, बहुत सारी चीज़ें मिलेंगी। क्यों? क्योंकि देखिए ये डेट है, जब हम डेट के साथ स्लाइसर पे काम करते हैं तो हो सकता है कि हमें ये चाहिए हो कि 10 जनवरी से लेके 10 मार्च का डेटा मुझे देखना है, तो इसीलिए बिटवीन दिया हुआ है, बिफोर दिया हुआ है। लेट्स से मेरे पास 4 साल का डेटा है, मैं कहता हूँ कि एक पर्टिकुलर ईयर से पहले का जितना भी डेटा है वो मुझे दिख जाए, तो ये चीज़ें आपको बहुत आसान हो जाएंगी। अब जैसे देखिए इसमें वर्टिकल लिस्ट है वो तो आप देख ही चुके हैं, टाइल करूँगा तो ये देखिए टाइल आ गया, फिर आपको स्पेस इसमें काफ़ी, इसको हाइट और विड्थ इसका बढ़ाना पड़ेगा, तो ये तो हम कभी यूज़ नहीं करेंगे, मैं तो नहीं करूँगा। बिटवीन देखिए, बिटवीन अच्छा है, बिटवीन ये आप देख भी रहे थे, इसका थोड़ा सा साइज इस तरह से बढ़ा सकते हो आप। अब यहाँ से आप इसको घुमा सकते हो, आप देख रहे हैं आपका एक टैब जो है वो फिक्स है और दूसरा टैब चेंज हो रहा है। 1 जनवरी से 13 जनवरी का डेटा आपने देखा ग्राफ भी चेंज हो गया। ऐसा नहीं है आप यहाँ से भी इसको चेंज कर सकते हो, वो तो कोई दिक्कत ही नहीं है, ठीक है। आप यहाँ पे क्लिक करके, जैसे ये देखिए मैं यहाँ क्लिक करता हूँ, मैं यहाँ से इसको 4 कर देता हूँ, जैसे मतलब मैं कहता हूँ कि भाई चलो यहाँ से हम चलते हैं और लेट्स से मैं कहता हूँ कि मुझे आ, कोई भी ऐसा डेटा देखना है। लेट्स से मैं कहता हूँ कि मुझे तीन जनवरी से डेटा देखना है। ये देखिए तीन जनवरी का डेटा भी चेंज हो गया। मतलब यहाँ से भी आप कर सकते हो, बट आई थिंक ये भी ठीक है, ठीक है। तो ये आपका बिटवीन होता है, ठीक है। ये आपको यहाँ पे ऑप्शन नहीं मिलेगा, ठीक है, क्योंकि बिटवीन टेक्स्ट में नहीं चलेगा ना। बिटवीन क्या, बिटवीन तो नंबर्स में ही चलेगा, मानते हो, ठीक है। उस तरह से बिफोर है, देखिए अब जब आपने बिफोर लगाया तो उसने क्या किया, बिफोर, बिफोर का मतलब ये हुआ कि एक डेट फिक्स हो जाएगी और दूसरी डेट से आप कर सकते हो चेंज। अब जैसे मैं इसको यहाँ से हटाऊंगा तो इसका मतलब सिंपल सी बात है, इसका यही मतलब है कि बिफोर दिस पर्टिकुलर डेट आप कुछ देखना चाहते हो, तो ये बिटवीन नहीं है, इसमें आपका डेटा जहाँ से स्टार्ट हो रहा है वो फिक्स रहेगा और यहाँ से आप उसको आगे पीछे कर सकते हो, ठीक है। और नीचे विजुअल चेंज होते रहेंगे। उसी तरह से आफ्टर है, आफ्टर उल्टा हो जाएगा, आफ्टर में उसको फिक्स रखेगा आपके डेटा को, तो आफ्टर में ये वाला फिक्स रहेगा और आफ्टर मतलब कि इस डेट से बाद में, है ना। तो इस डेट से बाद में मतलब कि फिर आपको कहीं रुकना थोड़ी है। आप ये कह रहे हो कि एक जनवरी के बाद जो भी है, दस जनवरी के बाद जो भी है, दस दिसंबर के बाद जो भी है, सब चाहिए डेटा। तो जब आप इसको यहाँ से चेंज करते हैं ना, तो आप देखिए यहाँ पे डेट चेंज हो जाती है, तो इसका कोई मतलब नहीं रह जाता, बिकॉज आप ये कह रहे हैं आफ्टर इस टाइम एक जनवरी, नौ जनवरी या जो भी है, ठीक है ना। तो ये आपको ऑप्शंस अपने हिसाब से देख लेनी है, इसमें ज़्यादा टाइम वेस्ट हम नहीं करेंगे, सिंपल है। ड्रॉप डाउन देखिए, आप ड्रॉप डाउन बना सकते हैं, वो आपने टेक्स्ट फील्ड में भी देख लिया था, ठीक है। तो चलिए अगले पार्ट में चलते हैं सिलेक्शन के। अब, अब मुझे आपको दोनों स्लाइसर का डिफरेंस बताना था कि कुछ ऑप्शंस आपको हो सकता है डेट्स, डेट्स के स्लाइसर में ज़्यादा मिले तो आपको पता होना चाहिए। अब तो बाकी चीज़ें सेम है। देखिए सिलेक्शन में हमारा ऑप्शन है सिंगल सिलेक्ट। सिंगल सिलेक्ट का मतलब ये है कि आप अभी जैसे देखिए मैं ईस्ट सिलेक्ट करता हूँ, ठीक है, उसके बाद मैं कंट्रोल की प्रेस करके नॉर्थ पे भी क्लिक करता हूँ, तो अभी जो आपको डेटा दिखेगा नीचे वो जाहिर सी बात है वो नॉर्थ और ईस्ट का दिखेगा, करेक्ट। तो सबसे पहले ये एडिट इंटरेक्शन ऑफ कर लेते हैं, ये मुझे फिर से दिख रहे हैं यहाँ पे, आ, इसको क्लिक कर देते हैं, यस। अब देखिए आप ये कहते हो कि नहीं ये नहीं चाहिए हमें, हम सिंगल सेलेक्ट रखेंगे, ठीक है, तो आप सिंगल सेलेक्ट भी कर सकते हैं। अब आप कंट्रोल की दबाएंगे तो आप देखेंगे ईस्ट के साथ नॉर्थ सेलेक्ट नहीं होगा, तो ये ऑप्शन सिलेक्शन के अंदर आपको मिला हुआ है, ठीक है, कि आप सिंगल सेलेक्ट भी कर सकते हैं और आप चाहें तो आ, उसको मल्टी सेलेक्ट भी रख, रख सकते हैं। मल्टी सेलेक्ट बाय डिफ़ॉल्ट मिलेगा आपको, ठीक है, वो आपको बाय डिफ़ॉल्ट मिलेगा, ठीक है। और जब आप मल्टी सेलेक्ट पे होते हैं जैसे अभी हैं, तो इसमें देखिए वो मल्टी सेलेक्ट ये वाला जो ऑप्शन है, इसमें एक और ऑप्शन आपको देता है सिलेक्ट ऑल की, मतलब कि वो ये कहता है कि अगर आपको एक बारी में सारे सिलेक्ट करने हैं तो कंट्रोल की प्रेस करके आप परेशान हो जाओगे, तो हम आपको एक ऑप्शन सिलेक्ट ऑल भी दे सकते हैं, ठीक है। ये सिलेक्ट ऑल करता हूँ तो देखिए सारे ऑन हो जाएंगे, दोबारा क्लिक करता हूँ तो सारे ऑफ हो जाएंगे। आप समझे इस बात को। तो अगर आपको मल्टी सिलेक्शन, सिलेक्शन रखना है तो सिलेक्ट ऑल सबसे बढ़िया है, ठीक है। तो फिलहाल के लिए आ, मैं इसको रख लेता हूँ, चलिए हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। आगे बढ़ते हैं स्लाइसर हेडर। देखिए स्लाइसर हेडर है ये जोन, अगर आप इसको नहीं रखना चाहते हैं तो ऑफ कर सकते हैं। स्लाइसर हेडर में भी वही ऑप्शंस हैं जैसे हमने पहले की थी, मैं इस पर फटाफट से आपको बता देता हूँ, टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। देखिए मैं थोड़ा सा इसका साइज बढ़ाता हूँ तो आप देखिए जो हमारा हेडर है जोन, वो उसका जो साइज़ है, ये, ये वाला जो जोन है, इसका जो साइज़ है, इसको बोल्ड करते हैं। ये देखिए बोल्ड हो गया, इसको अंडरलाइन करता हूँ, आपको दिख रहा होगा यहाँ पे, है ना। ये सारी ऑप्शंस इस तरह से आप चाहें तो यहाँ पे कुछ लिख भी सकते हैं, जैसे जोन वाइज, जोन वाइज, तो क्या होगा कि टाइटल भी आपका जो है इसमें चेंज हो जाएगा। ये देखिए, ठीक है, जोन वाइज आना शुरू हो गया। यहाँ से आप कुछ और चेंज करना चाहते हैं तो आप उसको चेंज भी कर सकते हैं, ठीक है। तो मतलब कहने का मतलब ये है कि इस तरह से आप आ, अपना क्या कहते हैं इसको मॉडिफाई कर सकते हैं, ठीक है। मैं एक चीज़ ये देख रहा था यार, साइज़ हम बढ़ाई जा रहे हैं, साइज़ नहीं बढ़ रहा, उसके लिए एक्चुअल में आपको थोड़ा स्पेस भी देना पड़ेगा ना स्लाइसर को। तो यहाँ से अब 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 आपको दिखेगा जोन वाइज बहुत बड़ा हो गया है, ठीक है। एनीवेज, ये फॉर्मेटिंग ज़्यादा भी नहीं करनी है कि सारा विजुअली आपको बहुत अजीब सा लगे, बट मैं आपको समझा रहा हूँ तो ठीक है। फॉन्ट कलर आप चेंज कर सकते हैं, इसका फॉन्ट आप करना चाहें, ठीक है। समरी शो कर सकते हैं। समरी शो कैसे होगी, ये देखिए ऑल दिखा रहा है वो। अब जैसे मैं कहता हूँ ईस्ट, ठीक है, तो ये देखिए वो मल्टीपल सिलेक्शंस इस तरह से दिखा रहा है, मतलब वो उसको चेंज कर देगा, ठीक है। मैं हटा देता हूँ ये सारे, क्योंकि अभी हम, हमारे पास मल्टीपल सिलेक्शंस है, तो मैं ये सारे हटा देता हूँ। ये देखिए अब आपके सामने से वेस्ट है, तो मैं अब सिलेक्ट करता हूँ, तो जब आप दोबारा करते हैं एक बार सिलेक्ट ऑल, ये ऑल हो जाएगा। तो ये सब कंफ्यूजिंग है, इसको बिल्कुल रखने की ज़रूरत नहीं है, मतलब दिख ही रहा है सिलेक्ट ऑल है तो ऑल है, इसको रखने की ज़रूरत क्या है। मैं तो इनफैक्ट इसके भी पक्ष में नहीं हूँ कि ये टाइटल टेक्स्ट यहाँ पे रखा जाए, सबको पता है स्लाइसर किस तरह से होता है। तो मतलब आप इसको अपने हिसाब से जो ये जो टाइटल टेक्स्ट है इसको ना मतलब आप अपने हिसाब से ज़्यादा डोमिनेट दिखाने की ज़रूरत नहीं है, आप इसको अपने हिसाब से सिंपल जैसा आपको बाय डिफ़ॉल्ट मिल रहा है आप वैसा रख सकते हैं, ठीक है। तो मैं इस तरह से इसको यहाँ पे रख लेता हूँ, ठीक है। और और मैं इसको यहाँ से क्या करता हूँ, बैक स्पेस कर देता हूँ एक मिनट के लिए, तो ये हट जाएगा, ठीक है। इसमें ऑन ऑफ का ऑप्शन नहीं है, हटा दिया, हट गया, ठीक है, फाइन, ओके। अच्छा, उसके बाद स्लाइसर हेडर, ये देखिए, ये यहाँ से आप इसको ऑफ कर सकते हो, इस तरह से ऑफ हो जाएगा, ठीक है। तो ऑफ हो गया तो नीचे जितने भी ऑप्शन हैं वो आपको नहीं दिखेंगे, ये टेक्स्ट बॉर्डर, बैकग्राउंड वगैरह ये सब ऑफ हो गया, आप समझ रहे हो बात को, ठीक है। तो मैं फिलहाल इसको फिर ऑन करता हूँ, क्योंकि स्लाइसर हेडर में टेक्स्ट के अलावा और भी चीज़ें हैं। जैसे आप कहते हो मुझे बॉर्डर चाहिए, तो जैसे आप बॉर्डर उसको टॉप जैसे बॉटम आप दे दें, आप देख रहे हो यहाँ पे मैंने कहा बॉटम और टॉप और बॉटम मुझे दो बॉर्डर्स चाहिए, आपको दिख रहा होगा यहाँ पे देखिए टॉप और बॉटम के दो बॉर्डर्स बन गए, ठीक है। तो इस तरह से कर सकते हैं और फिलहाल के लिए टाइप कर देते हैं ताकि आपको ज़्यादा अच्छे ढंग से दिखे, तो जोन में लिख देता हूँ। ये देखिए बॉर्डर्स यहाँ पे बन गए, ठीक है। थोड़ा सा इसको मॉडिफाई करता हूँ, आपको साइज़ बढ़ाता हूँ, ये देखिए। तो वही है, सिंपल बातें हैं, टेक्स्ट हो गया, बॉर्डर हो गया, मुझे इतना ही बॉर्डर रखना है। अब वो कह रहा है कि बॉर्डर का आप कलर चाहें तो कलर भी दे सकते हैं। अब जैसे कलर है, ठीक है, तो लेट्स से मैं कोई कलर चूज़ कर लेता हूँ, मे बी डिफरेंट सा कलर चूज़ कर लेते हैं। आप देखो लाइन का कलर चेंज हो गया। आप उनकी विड्थ भी चेंज कर सकते हो, मतलब आपको विड्थ उसको थिक करना है या अपने हिसाब से जो भी करना है। ये देखिए ऐसे कलर्स थोड़े मैं यूज़ नहीं करता हूँ, लेकिन मतलब आप कोई भी इसमें बढ़िया कलर कॉम्बिनेशन यूज़ कर सकते हो, जैसे ब्लैक विद वाइट आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है। मतलब कि अभी अगर मैं इसको लेट्स से हम इसको थोड़ा सा कोई लाइट कलर दें, ये देखिए मच बेटर, ठीक है। तो जैसे जैसे आप इसकी विड्थ बढ़ाएंगे क्या होगा कि ये सारी विड्थ जो आपकी स्लाइसर की है ये भी चेंज होगी, ठीक है। सो फॉर्मेटिंग का ये एक अच्छा ऑप्शन है। इनफैक्ट इसके साथ हम लोग मोर कलर्स में जाके कुछ और भी चेक कर सकते हैं, जैसे कोई ब्लू टाइप कलर अगर मुझे, ये देखिए, मतलब इस तरीके से you know ये चीज़ें आप देख लीजिएगा किस तरह से आपको कलर चूज़ करने हैं, ठीक है। बैकग्राउंड कलर भी आप दे सकते हैं। देखिए बैकग्राउंड कलर आपको पता है अभी बिल्कुल बैकग्राउंड कलर इसमें है ही नहीं, तो बैकग्राउंड कलर आप देना चाहें तो आप दे सकते हैं। जैसे मैं कहूँ कि मुझे बैकग्राउंड कलर इस तरह का देना है, ये देखिए बैकग्राउंड कलर भी आ गया, ठीक है। कोई डार्क कलर आपको दिखाऊँ शायद आपको ज़्यादा तरीके से अच्छे तरीके से समझ आए, ये देखिए तो वो उसका बैकग्राउंड कलर हो गया, लेकिन फिर उसका फॉन्ट जो है वो दिखना बंद हो जाएगा। तो एनीवेज ये सब आप खुद कीजिएगा, ठीक है। उसके बाद तो ऊपर स्क्रॉल करता हूँ। अब हमारा जो टेक्स्ट पार्ट है, जो स्लाइसर हेडर पार्ट है, वो यहाँ पे डन हो गया, ठीक है। अब स्लाइसर हमने हेडर कर लिया, अब ऊपर ये सब हमने कर लिया सिलेक्शन ऑप्शंस। अब हमारे पास वैल्यूज, अब देखिए वैल्यूज बहुत इंपॉर्टेंट होता है बिकॉज कई बार आपको चीज़ों को ज़्यादा बड़ा करके दिखाना है तो आप इस तरह से भी दिखा सकते हैं। ये देखिए तो इनका साइज़ जो है वो बड़ा हो जाएगा और ऑब्वियस सी बात है फिर आपको अपने स्लाइसर को भी उस हिसाब से सेट करना होगा, ठीक है। तो यहाँ से आप इनका फॉन्ट कलर चेंज कर सकते हैं। पैडिंग मैंने आपको बताया था, ये पैडिंग जो आपका बेसिकली डिस्टेंस होता है, ये सब तो आप पहले कर चुके हो, राइट। उसके बाद ये बॉर्डर की पोजीशंस हैं, ये अब जैसे सपोज मैं टॉप कर दूं, बॉटम कर दूं, लेट्स से दोबारा से, तो ये देखिए ये क्योंकि फॉन्ट की बात हो रही तो फॉन्ट के अंदर का जो है लेफ्ट राइट बॉर्डर पोजीशन ये सब चेंज हो जाएगा। देखिए मैं यहाँ से इसको बढ़ाऊँ तो आपको ज़्यादा क्लियर होगा। ये देखिए अब ये ये तो हमारा जो था वो स्लाइसर का पार्ट था, स्लाइसर हेडर का, ये फॉन्ट के अंदर की बात हम कर रहे हैं, ठीक है। तो मतलब इस तरह से भी आप अपने हिसाब से इसका colour, let's say let me give some maybe blue colour, या ये देखिए तो मतलब ये सब फॉर्मेटिंग पार्ट है, इसमें ज़्यादा हम कुछ नहीं करेंगे, ठीक है। ये आप देख लेना। बैकग्राउंड अगेन फॉन्ट का बैकग्राउंड आपको कुछ चेंज करना हो तो आप फॉन्ट का बैकग्राउंड भी चेंज कर सकते हैं। अगला हमारा पोर्शन जो है वो जनरल का है। जनरल में देखते हैं ये प्रॉपर्टीज़ वही आपको याद होगा, हाइट विड्थ वगैरह, इसकी पोजीशनिंग वगैरह, ये सब आपको पहले मैं बता चुका हूँ, इसमें कुछ नहीं करने वाला है। पैडिंग वही देखिए, पैडिंग ये बेसिकली आप अपने हिसाब से डिस्टेंस जो है वो आगे पीछे थोड़ा सा कर सकते हैं, ठीक है। तो अगेन इसमें भी हमारे पास कुछ ज़्यादा करने वाला नहीं है। ये मेंटेन लेयर ऑर्डर ये मैं आपको बाद में बताऊंगा पावर बीआई सर्विस के टाइम, अभी ज़्यादा इसका हम यूज़ करने का, जानने का इसको कोई फ़ायदा नहीं है। उसके बाद टाइटल है, देखिए टाइटल अगर आप देना चाहें तो टाइटल भी दे सकते हैं। टाइटल ऑन कीजिए सबसे पहले और टाइटल में यहाँ पे हम अगर कुछ भी लिख देते हैं, जैसे मैं लिख देता हूँ ए बी सी फॉर एग्जाम्पल, तो देखिए टाइटल आ जाएगा। तो ये फिर टाइटल के आगे आप उसको अपने अपने हेडिंग स्टाइल दे सकते हैं, उसको बोल्ड इटैलिक कर सकते हैं, सेंटर लाइन, उसका बैकग्राउंड कलर, you know ये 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 वाला। तो स्लाइसर का ऑलरेडी हमारे पास टाइटल है, अब मैं इस विजुअल का टाइटल क्यों रखूँगा, है ना। तो ये सब ऑप्शन है, लेकिन मुझे नहीं लगता है हम ये यूज़ करेंगे, बट आपको मैंने बता दिया। इफेक्ट है, देखिए इफेक्ट में अगेन आपको बैकग्राउंड में कोई कलर अगर different different type of colour आपको दिखाना हो, ये देखिए, तो आप यहाँ से ये सारे कलर्स जो है डिफरेंट डिफरेंट चूज़ कर सकते हैं। ये पूरा बैकग्राउंड आपका वैसा हो जाएगा। यहाँ से आप उसको ट्रांसपेरेंसी भी आप उसका कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगेन I am not interested in this, मैं इसको बैकग्राउंड को ऐसे ही रखूँगा, ठीक है, फाइन। विजुअल बॉर्डर मैं रखता हूँ, आपको याद होगा हमने पहले भी बात की थी। अब इसका स्लाइसर का बॉर्डर यहाँ पे क्रिएट हो गया और आप चाहें तो उस बॉर्डर को आ, उसका विड्थ बढ़ा सकते हैं, उसकी थिकनेस बढ़ा सकते हैं बेसिकली, और उसका कलर वगैरह भी आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो आ, आ, ये थिकनेस नहीं बेसिकली, क्योंकि थिकनेस का ऑप्शन नहीं, बट जैसे मैं इसको ये कर देता हूँ और मैं इसके राउंडेड कॉर्नर्स कर देता हूँ तो ये देखिए इस तरह से ये आपको दिखेगा। अब मैं यहाँ बाहर क्लिक करता हूँ तो आपको दिख रहा होगा, ये देखिए, है ना। तो अगेन मुझे बॉर्डर चाहिए होगा, लेकिन बॉर्डर जनरली मैं आ, अपने जो बेस्ट होगा कलर वही रखूँगा और साथ ही साथ आ, ये आ, जो आपका आ, उसका कर्व्स हैं, जो जो राउंडेड कॉर्नर्स है, वो मैं बेसिकली नहीं रखूँगा, मैं उसको ज़ीरो ही रखूँगा। और ज़्यादा से ज़्यादा अगर मुझे बॉर्डर जैसे दिखाना है तो मैं इसमें मे बी अपने विजुअल के अकॉर्डिंग ब्लैक कलर रखना पसंद करूँगा। उसके बाद आपके पास शेडो है, देखिए शेडो हम रखते हैं, मतलब डैशबोर्ड में अच्छा इफेक्ट आता है। किसी किसी विजुअल में आपने रखना है तो आप रख सकते हैं, स्पेशली कार्ड्स में जो हमने अभी नहीं किए हैं, लेकिन स्लाइसर में भी आप रखना चाहें तो रख सकते हैं। तो ये फाइनली इस तरीके से आपका स्लाइसर जो है, मतलब हम इसको फॉर्मेट कर सकते हैं, ठीक है। अब अगर आपने मेरे अकॉर्डिंग देखना हो तो मैं जैसे आपको कह रहा था कि मैं हेडर नहीं रखूँगा, मैं ऑफ कर दूंगा, इस तरह से ये बेसिकली मैं इसको प्रेफर करूँगा और इस तरह से ये मेरा स्लाइसर जो है वो तैयार हो गया, ठीक है। तो अगेन बाकी सब विजुअल्स में भी आप बॉर्डरिंग वगैरह अगर देंगे तो आ, आ, मेरे हिसाब से वो थोड़ा बेटर रहता है, बट अगेन ये आपकी ऑप्शन है। तो अगेन सबके जनरल टैब में ही आपको मिलेगा। ये देखिए यहाँ पे इफेक्ट्स के अंदर विजुअल बॉर्डर, ठीक है ना, ठीक है, तो ये हम पहले कर चुके हैं, ठीक है। तो इसका भी अगर मुझे रखना है, एनीवेज ये सब टाइम वेस्ट करने वाली बातें। तो देखिए ये आपने अभी स्लाइसर में काफ़ी चीज़ें सीख ली, स्लाइसर पूरा हमने कवर कर लिया, साथ में स्लाइसर के हमने क्रॉस फिल्टरिंग जो है वो भी आ, कवर कर ली है, ठीक है। अब इसके साथ साथ आपको आ, एक और चीज़ मैं इसमें बताने जा रहा हूँ जो कि है कार्ड्स। ये देखिए कार्ड्स, क्लिक करते हैं। कार्ड्स क्या होते हैं? देखिए कार्ड होते हैं पूरे प्रोसेस का अगर आपको परफॉर्मेंस दिखाना है। कार्ड में भी देखिए एक ही फील्ड है, मैं कहता हूँ मुझे आइटम सोल्ड देखना है, ठीक है, टोटल आइटम कितनी सेल हुई है, ये देखिए ये है हमारे कार्ड्स, ठीक है। आप इनको एक्सेल में भी बना सकते हैं, बट यहाँ पे ये बने बनाए मिलते हैं, वहाँ पे हमें इसको टेक्स्ट बॉक्स स्टोर करना होता है। तो मैं अभी क्या करता हूँ, कंट्रोल सी कंट्रोल we और एक और यहाँ पे कार्ड बना लेते हैं, ठीक है। अब देखिए ये कार्ड है, अब इसमें हम क्या करेंगे, ये तो टोटल सेल है, मुझे एवरेज भी देखना है। तो यहाँ से नोट कीजिए, आप यहाँ से कोई भी ऑप्शन भी सिलेक्ट कर सकते हैं। तो ये क्या करेगा, पूरे प्रोसेस की आपको एवरेज दे देगा, ठीक है। ये आप किसी में भी कर सकते हैं। उसके बाद एक और कॉपी बनाता हूँ और इसको यहाँ रखता हूँ। लेट्स से मुझे हाईएस्ट सेल देखना है तो मैं हाईएस्ट सेल भी देख सकता हूँ, किसमें, ये फील्ड जो आप देख रहे हैं, ठीक है, आइटम सोल्ड, तो आइटम कितनी हमने सेल की है डे बाय डे, आपको डेटा याद होगा। तो इसमें मैं मैक्सिमम सेल देखना चाहता हूँ तो आपको मैक्सिमम सेल भी मिल जाएगी, ठीक है। तो इस तरह से आप कार्ड्स भी बना सकते हैं। कार्ड्स के पास भी अगेन फॉर्मेटिंग है। सबसे पहले जैसे मैंने आपको बोला, देखिए ये स्लाइसर में आप जो भी चीज़ सेलेक्ट करेंगे वो सारी ऑप्शन उसी तरीके से आपकी चेंज होती जाएगी, ठीक है। मतलब कार्ड्स भी स्लाइसर से ही चेंज होंगे अगर आप करना चाहो, और अगर आपको नहीं करना है तो मैंने आपको पहले ही बताया हुआ है, इसको सिलेक्ट कीजिए, इसके एडिट में जाइए और इनको नन नन कर दीजिए, तो क्या होगा कि आपको ये, ये वाले नंबर्स चेंज नहीं होंगे अगर आपको नहीं करना है तो, ठीक है। तो इसके फॉर्मेटिंग सेक्शन में भी कार्ड्स के हमारे पास देखिए कॉल आउट वैल्यू है। Call out value, call out value क्या होती है, जैसे देखिए मैं इसको बोल्ड करता हूँ तो ये 27 के बोल्ड हो गया। इसका साइज आपको थोड़ा और बढ़ाना है तो आप बढ़ा सकते हैं, ठीक है। डिस्प्ले ऑटो ही रखेंगे, अगर आप इसको नन रखेंगे तो 27,000 पूरा नंबर आएगा, मैंने आपको पहले भी बताया हुआ है ये, राइट। तो डिस्प्ले आपको कैसे करना है वो आप देखिए, फिलहाल ऑटो में रखेंगे, ठीक है। डेसिमल हमें नहीं चाहिए, टेक्स्ट रैप ऑन है, ऑन रखिए। अगर साइज आपकी सेल, जैसे आपने बोला कि 5 लाख सेल है, 5 लाख पूरा नंबर दिखाना है, तो उसका साइज़ अगर आप कम ज़्यादा करेंगे तो ऑटोमेटिकली वो रैप हो जाता है, ठीक है। तो इसमें इतना इसका कोई फ़ायदा नहीं है, बिकॉज नॉर्मली हमें, हम इसमें हमारा एक फिगर आता है प्रॉपर, वो दिख जाता है एक कार्ड में, तो साइज़ का इशू नहीं होता। वो तब होता है जब टाइटल्स में आपने देखा होगा, आपको याद होगा रैप ऑप्शन हमने डिस्कस की थी, ठीक है। तो कॉल आउट वैल्यू में ज़्यादा और कुछ नहीं है, ये कैटेगरी लेबल है। लेबल अगर आपको रखना है तो आप रख सकते हैं। ये देखिए लेबल तो ऑब्वियसली मैं कहूँगा कि हमें चाहिए होता है, ठीक है। तो ये लेबल को भी अब इटैलिक कर दूंगा तो ये देखिए नीचे इटैलिक हो गया, अंडरलाइन हो गया, ये लेबल है, ठीक है। तो अंडरलाइन इटैलिक कुछ नहीं करना है, इसको इतना ही रखेंगे। और अगर आप इसको यहाँ से ऑफ कर दोगे ना तो क्या होगा कि वो यहाँ से हट जाएगा, ये देखिए। तो पता कैसे लगेगा कि वो क्या चीज़ है, तो डेफिनेटली ये तो हमें चाहिए ही होगा, ठीक है ना। उसके बाद जनरल टैब है, जनरल में वही प्रॉपर्टीज में X axis, Y axis, title, अगर आप कुछ टाइटल अपने हिसाब से देना चाहते हो तो आप टाइटल भी दे सकते हो। मैं इसको यूज़ करता हूँ क्योंकि यहाँ पे जैसे सम ऑफ आइटम सोल्ड आ रहा है, मैं इसमें लिख सकता हूँ टोटल सेल, तो एक टाइटल बन के आ जाएगा टोटल सेल, देखिए आ गया ना। अब ये टाइटल सेल आ गया, इसका हेडर वगैरह कुछ नहीं करना है, इसको बोल्ड मैं नहीं रखूँगा। टेक्स्ट कलर वगैरह आपको चेंज करना है तो आप कर सकते हैं। और थोड़ा सा नीचे जाते हैं, मैं सेंटर में इसको लाइन कर दूंगा, ये इंपॉर्टेंट है मेरे लिए, बस इतना ही रखूँगा। थोड़ा फॉन्ट बढ़ाना चाहूँ तो बढ़ा सकता हूँ, ठीक है। अगर मैं टोटल सेल दिखा रहा हूँ तो मैं अपने विजुअल में जैसे मैंने आपको बोला कैटेगरी लेबल को ऑफ कर दूंगा तो ये ऑफ हो गया, बिकॉज दो दो चीज़ें नहीं दिखाएंगे, ठीक है। कम इन्फॉर्मेशन में ज़्यादा, कम डिस्प्ले से ज़्यादा से ज़्यादा इंफॉर्मेशन जानी चाहिए, तब मज़ा आता है, ठीक है। हौच पौच नहीं बनाना है। उसके बाद एक सबटाइटल ऑप्शन है, आप चाहें तो एक टाइटल के नीचे सबटाइटल भी क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए ये सबटाइटल क्रिएट हो गया, फिर इसको आप सेंटर लाइन कर सकते हैं, ये हमें नहीं चाहिए। फिर उसकी सारी फॉर्मेटिंग सेक्शन है, तो टाटा गुड बाय, ठीक है। डिवाइडर, जैसे देखिए ये डिवाइडर है हमारा, ये डिवाइडर आप कर सकते हैं, ठीक है, आप रखना चाहें तो डिवाइडर। फिर डिवाइडर के अंदर फॉर्मेटिंग होगी इसकी, आप समझ गए ना। ये देखिए स्टाइल क्या देना है, सॉलिड डैश, तो ये लाइन उस हिसाब से आ जाएगी। तो मैं फिलहाल इसको रख लेता हूँ, थोड़ा विड्थ इसको ये कर देता हूँ इस तरह से, ठीक है। तो ये हो गया। उसके बाद सबटाइटल के बाद हमारा अगला ऑप्शन डिवाइडर हो गया, ठीक है। स्पेसिंग आ गया, स्पेस आपको कितना रखना है, जैसे मैंने आपको बताया कि ये ये यहाँ से ये देखिए ये स्पेस थोड़ा सा आप ऊपर नीचे अपने हिसाब से कर सकते हैं, है ना। तो अगेन ये भी सिखाने वाली कोई चीज़ें नहीं है। इफेक्ट, इफेक्ट बैकग्राउंड, आपको बैकग्राउंड कैसा रखना है तो उस पर हम बात करते हैं। जैसे बैकग्राउंड मैं कहता हूँ कि मुझे बैकग्राउंड जो है लेट्स से ये वाला बैकग्राउंड रखना है, ठीक है, इसको थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट रखना है, फॉर एग्जांपल लाइक दिस। या मे बी अगर आप अपनी थीम के साथ जाना चाहें तो लेट्स से मतलब लेट्स से मैं ये वाला कलर चूज़ करना चाहूँगा, ठीक है। तो ऊपर फॉन्ट का आप कलर जो है ये वाला जो कलर है इसको आप वाइट कर सकते हैं या थोड़ा लाइट कलर आप यूज़ कर सकते हैं। जैसे बॉर्डर हमें चाहिए, फॉर एग्जांपल मैं कहता हूँ हाँ बॉर्डर मुझे रखना है, शेडो आप रखना चाहें, ये शेडो मुझे काफ़ी पसंद है कार्ड्स में, ठीक है। हेडर आइकन वगैरह इसमें जाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। उसके बाद ये हमारा टूल टिप है, इसमें ऑफ है ये, जैसे सपोज टूल टिप को अगर मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे हावर करूँगा तो देखिए दिख जाएगा। टूल टिप पे हम पहले भी बात कर चुके हैं, मैंने आपको बताया है कि ये टूल टिप होता है, ठीक है। लेकिन आप याद कीजिए कि ये बाय डिफ़ॉल्ट ऑन होता है, लेकिन लेकिन हमारे कार्ड्स में बाय डिफ़ॉल्ट ऑन नहीं होता है। ऐसा क्यों? क्योंकि वो अपने आप में पूरी स्टोरी बता रहा है, तो इसको ऑन बाय डिफ़ॉल्ट माइक्रोसॉफ्ट ने नहीं रखा हुआ, जो कि अच्छी बात है, बिकॉज जब मुझे नंबर दिख ही रहा है तो मैं उस पर हावर करके <laughs> क्या करूँगा, है ना। तो इस तरह से ये आपकी चीज़ें हैं, ठीक है। तो ये हमारा इस तरह से हम आ, हम इसको क्रिएट कर सकते हैं और और हम इसमें क्या कर सकते हैं। अब जैसे ये डिवाइडर का कलर है तो डिवाइडर का कलर जैसे अब मुझे थोड़ा बहुत समझ आ गया कि मुझे किस तरह से रखना है, तो मैं मे बी यहाँ से इसको इस तरह इस, इस हिसाब से ये देखिए बहुत ही काफ़ी बढ़िया लग रहा है ना। तो ये क्रिएटिविटी तो खैर आपको खुद करनी है, ठीक है। उसके बाद जैसे अब टेक्स्ट कलर मैं बता रहा था कि एक बार आपने अपना बैकग्राउंड चूज़ कर लिया तो उसके बाद लेट्स से मैं इसको इस तरह से रखना चाहूँगा टोटल सेल, ठीक है। आप कोई और कलर भी चूज़ कर सकते हैं, वो आपके ऊपर है, ठीक है। तो ये टाइटल के अंदर आ गया। फिर आप जब विजुअल के अंदर दोबारा वापस आएंगे तो ये कॉल आउट वैल्यू जो है इसका भी अगर आप कलर चेंज करना चाहें तो आप ये कर सकते हैं। लेट्स से मैं इसका ये वाला कलर रखना चाहूँगा, है ना, ठीक है। तो इस तरह से आ, आ, अपना आप आ, जो है कार्ड प्रिपेयर कर सकते हैं। तो मोटा मोटा आपने देखा दोस्तों, एक्चुअल में है क्या कि सबके विजुअल्स के अपने हिसाब किताब हैं, उनके ऑप्शंस हैं, लेकिन जनरली होता ये है कि जो टैब्स हैं उन टैब्स के अंदर उन्होंने आपको बॉर्डरिंग वगैरह ऑप्शन दिया है, बॉर्डर के colour, central alignment, left alignment या साइज़ वगैरह उसका स्मॉल या आपको बिग करना हो, और साथ में बैकग्राउंड कलर्स आ जाते हैं, शेडोज़ वगैरह आ जाते हैं। तो मोटा मोटा सारी चीज़ें वही हैं, है ना। तो इसलिए कंफ्यूज होने की ज़रूरत ही नहीं है। एक पर्टिकुलर ऑप्शन दे दिया कि भाई इसके अंदर घुसना है, इसके अंदर घुस के अब आपको ये चीज़ें मिलेंगी, इसके अंदर घुसना है तो इसके अंदर वही चीज़ें मिलेंगी, लेकिन वो सिर्फ उस पर अप्लाई होंगी, ठीक है। अब ये देखिए, अब मुझे मैंने इतनी मेहनत कर ली इस पर, अब मुझे बाकियों पे भी कलर करना है, तो क्या मैं दोबारा कलर जाऊंगा? ये लास्ट हमारा टिप है। नहीं, ऑफकोर्स नहीं। जैसे एक्सेल में हमारा पेंटर होता है तो मैं क्या करूँगा, मैंने ये विजुअल सेलेक्ट किया और मैंने कहा भैया फॉर्मेट पेंटर, और देखिए मैं यहाँ पे चला गया और ये देखिए चेंज हो गया अपने आप, ठीक है ना। अब ऑब्वियसली आप कहेंगे अरे अजय सर टोटल सेल इसमें तो वो टाइटल आया नहीं। भाई टाइटल तो आप ही दोगे ना, टाइटल दिया होता अगर इसमें तो वो भी ऐसा कलर ले लेता, कहने का मतलब ये है, ठीक है। तो मैं इसको फ़िलहाल अंडू करता हूँ, ठीक है। अब आपको एक और चीज़ दिखाता हूँ। देखिए ये पेंट ब्रश जो मैंने किया, मैंने इस यहाँ क्लिक किया और मैंने कहा ये पेंट ब्रश हो गया, ठीक है। अब मुझे दोबारा इस पर पेंट ब्रश करना है तो मैं यहाँ दोबारा जाऊँगा, है ना, और मैं फिर क्लिक करूँगा और मैं फिर यहाँ पे जाऊँगा और इस तरह से पेंट ब्रश क्रिएट हो गया, ठीक है। Let let me undo, control Z, control Z. Excel में आपको पता होगा कि अगर आप पेंट ब्रश कॉन्टीन्यूसली करना चाहते हैं तो आप डबल क्लिक कर देते हैं। क्या इसमें डबल क्लिक चलेगा? मैं इसमें अब डबल क्लिक कर रहा हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ पे जाता हूँ, ठीक है, मैं यहाँ पे गया, ठीक है, ये देखिए मैंने क्या किया, मैं यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ, कुछ नहीं हो रहा है। मैं फिर यहाँ पे जाता हूँ, एक बार फिर से ट्राई करते हैं। मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, मैं यहाँ पे डबल क्लिक करता हूँ। जब आपने डबल क्लिक किया तो देखिए फॉर्मेट पेंट पेंटर एक्टिविटी नहीं हो रहा है, एक आइकन आ जाता है। एक्सेल में तो हो जाता है लेकिन इसमें नहीं होता है। तो मैं यहाँ पे सिंगल क्लिक करूँगा, देखिए पेंट ब्रश हो गया। तो इसका मतलब ये है कि जैसे एक्सेल में होता है ना कि आपका फॉर्मेट पेंटर डबल क्लिक पे चल जाता है। जितनी मेरी नॉलेज है अभी तक हमारे पास बी आई में ये ऑप्शन नहीं है। अगर आप लोगों को एक्सेल का जो मैं बता रहा हूँ आपको नहीं मालूम है तो ये आपके लिए एक सुपर बोनस टिप है और मैं आपको दिखा भी देता हूँ कि अगर आप एक्सेल में फॉर्मेटिंग वगैरह कर रहे हैं तो डबल क्लिक आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। फटाफट से ये देखिए, जैसे सपोज मैंने इसको फॉर्मेटिंग किया, ठीक है, मैंने इसको फॉर्मेटिंग किया, ठीक है। अब मुझे ये फॉर्मेट हर जगह करना है, तो ये जो हमारा पेंट ब्रश है ना, डबल क्लिक करता हूँ, एक मिनट रुकिए। हाँ, ये देखिए, ये हमारा, मैंने इस पर डबल क्लिक किया, आपने जैसे डबल क्लिक किया ये देखिए पेंटर बन के आ गया, ये जाएगा ही नहीं अपने यहाँ से। तो आप जिसको चाहें फॉर्मेट फॉर्मेट यहाँ पे कर सकते हैं। और आप इसको ऑफ करना है तो इसको क्लिक कर दिए या कर दीजिए या एस्केप कर दीजिए, लेकिन वहाँ पे सिंगल क्लिक ही चलता है, ठीक है। तो ये भी होना चाहिए, बट एनीवेज बिकॉज इसमें इतना फॉर्मेटिंग आप नहीं करते हो, बिकॉज एक्सेल में तो बहुत सारे सेल्स होते हैं, तो इसमें विजुअल हमारे कितने आप यूज़ कर लोगे मैक्सिमम, तो उस कंसेप्ट से मे भी शायद उन्होंने डबल क्लिक एक्टिवेट नहीं किया है। तो आपको आज क्या सीखा आपने, क्रॉस फिल्टरिंग सीखी, slicers आपने सीखे, स्लाइसर में भी आपने आ, उसकी फॉर्मेटिंग वगैरह सारी सीख ली, और साथ ही साथ आपने ये भी देखा कि डेट का स्लाइसर डिफरेंट क्यों है, टेक्स्ट का डिफरेंट क्यों है। बात डेट की नहीं है, बात यह है कि उसका डेटा टाइप नंबर है, तो जो नंबर होता है उसमें between less than equals to आपको ऑप्शन मिल जाएंगे, है ना, लेकिन वो टेक्स्ट में नहीं मिलेंगे, कॉमन सेंस की बात है। लेकिन फिर भी क्योंकि नए नए होते हैं तो कहीं सर ना चकरा जाएगी, ऐसा क्यों हो रहा है, है ना, तो इसलिए मैंने आपको बता दिया उसको, ठीक है। फिर उसके बाद हमने क्रॉस फिल्टरिंग में ऑन ऑफ के ऑप्शन सीखी, किस तरह से कर सकते हैं, और लास्ट में फिर हमने कार्ड्स सीखे, और फिर कार्ड्स का सारा फॉर्मेटिंग सेक्शन हमने बहुत जल्दी कवर किया बिकॉज हम ऑलरेडी फॉर्मेटिंग पहले कर चुके हैं। तो बने रहें चैनल के साथ, और अच्छा लगा वीडियो तो लाइक कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में पार्टिसिपेशन कीजिएगा, ताकि मुझे भी जोश, मेरे अंदर भी जोश आए और मुझे लगे मेरे स्टूडेंट्स इंटरेस्ट ले रहे हैं, पढ़ रहे हैं, सीरियसली पढ़ रहे हैं, बिकॉज हमने यहाँ पे data analytics के एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार नहीं, you know तेरह कोर्सेज चला रखे हैं। ऑलराइट, तो ठीक है गाइस, चैनल को Subscribe कीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे बहुत जल्दी अगले वीडियो में।